नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. जैसा कि आप जानते हैं, Bihari Sultan चैनल पर पूरे देश की खबरें आती हैं, परंतु मैं आपकी सेवा के लिए यूपी सुल्तान एक चैनल बनाया है और यूपी की हर ज़िले का न्यूज़ उस पर डालेंगे। आपके मोहल्ले के, आपके इलाके के, आपके मतलब का न्यूज़ हम डालेंगे उस पर। आप उस पर भी आ सकते हैं और अपने इलाके के लोकल न्यूज़ देख सकते हैं। अब मैं आज के कार्यक्रम को विस्तार में जाता हूं। जिस तरह आपने सुना होगा कि 15 मार्च को भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर रावण जी अपनी नई पार्टी का ऐलान करेंगे और उनके ट्विटर से यह भी पता लगा कि वे रखेंगे नाम बहुजन आज़ाद पार्टी। ये अनुमान है, फाइनल नहीं हुआ है, फाइनल तो 15 मार्च को होगा। लेकिन बहन मायावती जी ने अपने तमाम कोऑर्डिनेटर्स स्टेट लेवल पर, प्रांतीय स्तर पर एक मीटिंग बुलाई है 5 अप्रैल को, जो कि लखनऊ में होगा, और तमाम कार्यकर्ताओं को BSP ने एक्टिव कर दिया है और ये तैयारी रखा है कि अगर BSP को भीम आर्मी के नई पार्टी से किसी प्रकार का नुकसान हो रहा है और BSP के अगर कोई पदाधिकारी, कोई कार्यकर्ता अगर उसमें जा रहे हैं बहुजन आज़ाद पार्टी में, यानी चंद्रशेखर रावण के साथ, तो यह ध्यान रखें कि वो कार्यकर्ता, वो नेता को BSP ने निकाला है या वो खुद छोड़कर गए हैं, और निकाला है तो किस आधार पर निकाला है, आरोप क्या-क्या थे, क्योंकि ये सार्वजनिक होना चाहिए, आम जनता को पता लगना चाहिए। BSP का कहना यह है कि बहुजन समाज पार्टी एक अनुशासित पार्टी है, संविधान के हिसाब से चलती है। अगर कोई गलत करता है तभी हम उसको निकालते हैं। तो गलत आदमी का जमावड़ा कहाँ हो रहा है, यह BSP कार्यकर्ताओं का एक जिम्मेदारी बनता है कि वो आम जनता को पूरी प्रमुखता से दिखाएं और बताएं। कुछ भी कहिए, लेकिन चंद्रशेखर रावण जो है धन्यवाद के पात्र हैं बहुजन समाज के लिए, क्योंकि बहुजन समाज में जो जागरूकता प्रोग्राम नहीं था, अब चाहे वो बहुजन आज़ाद पार्टी हो अथवा बहुजन समाज पार्टी हो, कम से कम बहुजन समाज तो जागृत हो रहा है, जग रहा है, उठ रहा है। अब रही बात यह कि आप उम्मीद कर सकते हैं, आशा कर सकते हैं ये दोनों पार्टियां एक छतरी के नीचे आ जाए और समाज के लिए काम करें। हम सबका यही फर्ज बनता है और यही हम कामना करते हैं। परंतु बहन मायावती जी काफ़ी एक्टिव हो गई हैं। जो BSP कार्यकर्ता हैं, जिनको आप यह कह रहे थे कि वो सो रहे हैं, अब वो पूरी तरह से जाग चुके हैं। अपने अपने जितने भी मोहल्ले हैं उनके, जहां जहां उनका अपना जनाधार है, सब जगह टटोल रहे हैं और एक डर पैदा हो गया है कि कहीं यहां पर आकर और हमारी कमियों को गिनाकर बहुजन आज़ाद पार्टी अपना जनाधार ना तैयार कर ले।
रही बात ये, बहुजन समाज आपस में ही डरा हुआ है कि हमारा वोट कौन काटेगा, हमारा कौन काटेगा। उत्तर प्रदेश में अगर कहीं भी आप देखेंगे तो एक ही चर्चा है कि बहुजन समाज का वोट कहाँ जाएगा, कहीं बहुजन आज़ाद पार्टी के साथ ना चला जाए। इसलिए बहुजन समाज पार्टी अपने काम पर ध्यान देने लग गई है, अपने लोगों पर ध्यान देने लग गई है, हर छोटी बड़ी घटनाओं को बड़े ध्यान से देख रही है, हर वर्ग से, हर व्यक्ति से वो मिल रही है। और 5 अप्रैल को स्पष्ट निर्देश दे दिया जाएगा बहन मायावती जी की तरफ से कि बहुजन समाज पार्टी की जितनी भी जागरूकता प्रोग्राम है, जो भी कार्यक्रम है, स्टेट लेवल पर, जिला लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर सब चलाया जाए ताकि हमारा वोटर कहीं भटके नहीं। और इस तरह से BSP जाग चुकी है। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल के साथ, हम आपको बिल्कुल पल पल की खबरें लेकर आते रहेंगे। और आप हो सके तो यूपी सुल्तान चैनल पर जरूर जाइए, उसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वहां आपके मतलब की और आपके मोहल्ले का न्यूज़ मिलेगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।